Good morning students, welcome back to our Hindi class. बेटा आज हम सिक्स क्लास की मिशिका बुक का पाठ दो करने जा रहे हैं। पाठ का विषय है खेल। इसमें क्या है, इसमें एक भाई और बहन के जो आपसी प्यार को है वो दर्शाया गया है कि दोनों किस प्रकार आपस में खेलते हैं, लड़ते झगड़ते हैं और फिर अंत में एक दूसरे से मिल जाते हैं। मौन संध्या थी। मौन मतलब चुप, संध्या मतलब शाम, यानी कि शाम के समय शांति रहती है। गंगा के निर्जन, निर्जन मतलब सुनसान, तट पर एक बालक और बालिका रेत और पानी से खेल रहे थे। यानी कि शाम के समय गंगा के तट पर बालक और बालिका रेत और पानी के साथ खेल रहे थे। प्रकृति मौन रूप से उन्हें निहार रही थी। निहारना मतलब देखना। प्रकृति चुपचाप उन्हें देख रही थी खेलते हुए। बालक एक लकड़ी से जल को छपाक छपाक उछाल रहा था। पानी चोट खाकर भी बालक से दोस्ती करने को आतुर था। आतुर मतलब बेचैन। बालिका अपने एक पैर पर रेत जमाकर उसे थपथपाकर एक भाड़ बना रही थी। बनाते बनाते बालिका बोली, देख अब ये साइन जो है हमारा, इसमें उद्धरण चिन्ह का प्रयोग किया गया है। ये देख के साइड में है ना जो चिन्ह, ठीक से नहीं बना तो मैं तुझे फोड़ दूँगी। फिर बड़े प्यार से थपका थपका कर उसे ठीक करने लगी। सोचती जाती, इसके ऊपर मैं एक कुटी बनाऊँगी, वह मेरी कुटी होगी और मनोहर नहीं, नहीं के बाद जो ये क्या है चिन्ह अल्प विराम, वह कुटी में नहीं रहेगा, वह बाहर खड़ा रहकर भाड़ में पत्ते डालेगा। जब बहुत थक जाएगा तो उसे भीतर आराम करने दूँगी। मनोहर पानी के खेल में अब भी लगा था। बालिका ने सोचा, मनोहर कितना अच्छा भाई है, पर वह दंगा बहुत करता है। दंगा मतलब शरारत करना। बात बात पर कहता है, मैं बड़ा हूँ, तू छोटी है। भाई उससे बड़ा था और बहन उससे छोटी थी, तो वो हर बात पर उसको यही कहता था कि तू छोटी है और मैं बड़ा हूँ। तभी बालिका को ध्यान आया, बाढ़ की छत तो गर्म होगी, वह जल जाएगा। फिर सोचा, उससे कह दूंगी, भाई छत गर्म है मत जाओ, मगर नहीं माना तो तो के बाद ये हमारा जो साइन है प्रश्न सूचक चिन्ह। धक्का देकर भीतर आ गया तो कल ही उसने मेरी गुड़िया को मारा था, वह तपेगा तो बड़ा मजा आ जाएगा। उसे यह सब सोचने में भी बड़ा आनंद आ रहा था। मनोहर के तपने और धक्का खाकर गिरने का दृश्य उसकी आंखों के आगे आ गया।
अब भाड़ बन चुका था। उसने बड़ी सावधानी से पैर बाहर निकालना शुरू किया। बीच बीच में भाड़ को पुचकारती, पुचकारना मतलब सहलाना, कि पैर का सहारा हटने पर कहीं टूट न जाए। पैर निकालने पर भी भाड़ टिका रहा। बालिका खुशी से नाच उठी। वह मनोहर को इस चतुराई से बने भाड़ के दर्शन कराने के लिए बेचैन हो उठी। बेचैन मतलब व्याकुल। कैसा लड़का है, पानी उछाल रहा है। पर सोचा, अभी नहीं, पहले कुटी बना लूँ। यह सोचकर उसने रेत की चुटकी ली और भाड़ के ऊपर छिड़क दी, फिर दूसरी, तीसरी और चौथी। अब भाड़ के सिर पर कुटी बन गई थी। भाड़ तैयार हो गया, पर पड़ोस का भाड़ जब बालिका ने याद किया तो पता चला कि एक कमी रह गई। धुआँ कहाँ से निकलेगा? तनिक सोचकर उसने एक सींक टेढ़ी करके गाड़ दी। बस दुनिया का सबसे सुंदर भाड़ बनकर तैयार था। मनोहर ने हाथ की लकड़ी को ज़ोर से पानी की धार में फेंका और मुड़कर सूरी सूरी कहा। वह उछलता कूदता आया और धम से एक पैर भाड़ पर दे मारा। एक लात में भाड़ का काम तमाम हो गया। वह ज़ोर से ठहाका लगाकर हंसने लगा। सूरी मूक खड़ी रह गई। उसका दिल दुख से भर आया। वह टस से मस न हुई। जिस मनोहर को वह दुनिया की सबसे सुंदर चीज़ दिखाना चाहती थी, उसी ने उसका विनाश कर दिया। उसका मानो सब कुछ खो गया। गला भर आया। आँखों से आँसू आँसू झरने लगे। बिना कुछ कहे रेत पर बैठ गई। उस सात वर्षीय बालिका ने मानो संसार की क्षण भंगुरता का दर्शन कर लिया हो। क्षण भंगुरता मतलब एक ही पल में सब कुछ नष्ट हो जाना। रूठ गई। वह नहीं हिली। सूरी सूरी बोलना। वह चुप रही। सूरी बोलना। मनोहर की आवाज़ कांपने लगी। अच्छा ले मुझे मार ले। मनोहर पीठ करके खड़ा हो गया। नहीं बोलती। अब उससे भी चुप नहीं रहा गया। अच्छा मत बोल, ले मार ले मुझे। बस मैं बुरा हूँ ना, ले मार। नहीं, वह मुझे मुँह नीचे किए बैठी रही। अच्छा मुझे देखेगी भी नहीं? नहीं। ले मत बोल, मैं भी बैठ गया। जब तक तुम नहीं बोलोगी यहाँ से नहीं हिलूँगा, कहकर मनोहर भी बैठ गया। कुछ देर शांति रही। हार कर सुरबाला बोली, तुमने हमारा भाड़ क्यों तोड़ा? माफ़ कर दो। माफ़ कर दो के बाद ये जो चिन्ह है ये है विस्मय सूचक चिन्ह। नहीं, बनाकर दो, अभी लो। ऐसा वैसा नहीं, बिल्कुल वैसा। हाँ, उस पर कुटिया भी हो। हाँ, धुआँ निकलने का रास्ता भी। हाँ। अच्छा अब तो देख। नहीं, पहले भाड़ बना कर दो। मनोहर ने झटपट भाड़ तैयार किया।
बोला, लो भाड़ बन गया। सुरबाला मुँह नीचे किए हुए बोली, बन गया? हाँ। कुटी बनाई? हाँ। धुएँ का रास्ता? नहीं। बताना सूरी कैसे बनाऊँ? नहीं बताती, बताना मेरी प्यारी बहन। सींक लगाओ। मनोहर ने एक सींक भाड़ पर लगा दी। वह बोला, अब तो देखो। सुरबाला ने सिर उठाया, देखा, फिर बोली, सींक ठीक नहीं लगी, पत्ता ऐसे लगेगा आदि संशोधन करके मनोहर को हुक्म दिया। संशोधन मतलब करना, सुधार करना। पानी लाओ, भाड़ के सिर पर डालेंगे। मनोहर पानी लाया। वह पानी डालकर भाड़ का अभिषेक करना ही चाहता था कि सुरबाला उछली और भाड़ पर एक जोरदार लात जमाई। भाड़ चकनाचूर चकनाचूर हो जाना, नष्ट हो जाना, चकनाचूर हो गया। सुरबाला हँसी से नाच उठी। मनोहर ने ज़ोर से ठहाका लगाया। दोनों बच्चे हँसते खेलते रेत पर लोटपोट हो गए। यानी कि आपने देखा कि भाई बहन आपस में लड़ते भी हैं, झगड़ते भी हैं और बाद में एक दूसरे को मना भी लेते हैं। तो बेटा ये था हमारा पार्ट दो। आपको इसके कठिन शब्द अपनी फेयर नोटबुक में करने हैं जो मैंने अंडरलाइन किए हुए हैं और साथ में शब्दार्थ भी करने हैं। Thank you students.